हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, सावन में आने वाली अमावस्या तिथि बेहद खास मानी गई है, जो इस बार 20 जुलाई को है। और अमावस्या तिथि काल सर्प दोष की पूजा के लिए भी काफ़ी खास मानी गई है। अमावस्या जब सोमवार के दिन पड़ती है तो उसे सोमवती अमावस्या कहा जाता है। सावन में आने के कारण इसे हरियाली अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। इस बार सावन में, सावन माह में कई विशेष संयोग बन रहे हैं। सावन की शुरुआत सोमवार से हुई थी और सोमवार के ही दिन ये महीना खत्म भी होगा। श्रावण पूर्णिमा और अमावस्या भी सोमवार के दिन ही पड़ रहे हैं। ऐसा संयोग सैंतालीस बाद, सैंतालीस साल बाद बन रहा है। इस साल हरियाली अमावस्या के दिन चंद्र, बुध, गुरु, शुक्र और शनि ग्रह अपनी अपनी राशियों में रहेंगे। ग्रहों की इस स्थिति का शुभ प्रभाव कई राशियों पर देखने को मिलेगा। आज हम जानेंगे हरियाली सोमवती अमावस्या का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और साथ में जानेंगे सुख समृद्धि और धन प्राप्ति के लिए कुछ सरल और अचूक उपाय। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों इसी तरह इस चैनल को अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, आपका लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं अमावस्या तिथि का शुभ मुहूर्त। दोस्तों अमावस्या तिथि 20 जुलाई सुबह बारह बज के दोपहर के मतलब दोपहर के बारह बज के दस मिनट पर शुरू होगी और 20 जुलाई रात के ग्यारह बज के दो मिनट पर समाप्त होगी। अब जानते हैं कि इस दिन क्या करें। दोस्तों सोमवती अमावस्या के दिन भगवान शिव, पार्वती, गणेश जी और कार्तिकेय की पूजा की जाती है। इस दिन जलाभिषेक करना भी विशेष रूप से फलदायी बताया गया है। कई लोग इस दिन व्रत भी रखते हैं। अमावस्या को महिलाएं तुलसी या पीपल के पेड़ की 108 परिक्रमा भी करती हैं। और आज सावन का तीसरा सोमवार भी है। सावन हरियाली और उत्साह का महीना माना जाता है, इसलिए इस महीने की अमावस्या अमावस्या पर प्रकृति के करीब आने के लिए जो पौधे का रोपण किया जाता है तो ऐसा माना जाता है कि इस दिन पौधे का रोपण यानी कि पौधे लगाने से ग्रह दोष शांत होते हैं। तो इस दिन पौधे भी ज़रूर लगाने चाहिए, जैसे आम का है, नीम का है, इस तरीके के फल वाले वृक्ष लगाए जाते हैं। इस तिथि पर गंगा स्नान और दान का भी बहुत महत्व माना गया है। अब जानते हैं सोमवती हरियाली अमावस्या की पूजा विधि। दोस्तों, इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करके स्वच्छ हो जाएं। इसके बाद सूर्यदेव को अर्घ्य दें और इस दिन कई जगह तो उपवास भी रखा जाता है। इसके अलावा अगर आप उपवास रखते हैं या नहीं भी रखते हैं तो ज़रूरतमंद लोगों की मदद ज़रूर करें। ज़रूरतमंद लोगों को दान दक्षिणा दें, उनकी मदद करें। पीपल के वृक्ष की पूजा करें। हो सके तो इस दिन पीपल, बरगद, केला, नींबू या तुलसी के पेड़ का वृक्षारोपण जरूर करें। हरियाली अमावस्या के दिन नदी या तालाब में जाकर मछली की, मछली को आटे की गोलियां खिलाने की भी परंपरा है। इस तिथि को स्नान, दान इन कार्यों के लिए पुण्य फलदायी माना जाता है। दोस्तों, इस साल हरियाली अमावस्या पर कई शुभ संयोग बन रहे हैं, इसलिए माता पार्वती की पूजा और भोलेनाथ की पूजा के साथ साथ कुछ उपाय कर लिए जाएं तो व्यक्ति की सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और महिलाओं को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं वे खास और असरदार उपाय कौन से हैं। दोस्तों, हरियाली अमावस्या के दिन तुलसी जी के पास सुबह शाम दीपदान जरूर करें। इससे धन संबंधी परेशानियां दूर होंगी और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए घर के ईशान कोण में घी का दीपक जलाएं। शाम के समय शिव जी की पूजा करें और उन्हें खीर का भोग जरूर लगाएं। ऐसा करने से महादेव की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होती है। इसके अलावा वृक्षों में देवी देवताओं का वास होता है, इसलिए इस दिन इन उपायों के साथ साथ घर में सुख समृद्धि बढ़ाने वाले पौधे भी जरूर लगाने चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, ये सोमवती अमावस्या युक्त सावन का तीसरा सोमवार होगा। इस शुभ योग में पीपल के वृक्ष की 108 परिक्रमा करने से सुख सौभाग्य की प्राप्ति होगी। महिलाओं में सुख सौभाग्य की, उनके सौभाग्य में वृद्धि होती है। तो पीपल के पेड़ की पूजा अवश्य करें, 108 बार परिक्रमा करें। सोमवार भगवान शिव का दिन है और चंद्रमा को शिव अपने मस्तक पर धारण किए हैं, इसलिए जिनका चंद्रमा कमज़ोर है उन्हें कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए।
और इसके अलावा सोमवती अमावस पर अनंत फल और धन लाभ के लिए पीपल या बरगद के वृक्ष के नीचे घी का दीपक जरूर जलाएं। सोमवती अमावस के दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाकर बिलपत्र और धतूरा अर्पित करने के बाद भगवान शिव को चंदन से तिलक करने से मनोकामना पूर्ण होती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। लाइक के बटन को दबाएंगे तो वो नीला हो जाएगा। और वीडियो को आगे बढ़ा के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि इस जानकारी से किसी और का भी लाभ प्राप्त हो सके। और अगर आपका कोई प्रश्न है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखें। हर हर महादेव।